दोस्तो अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बगल वाले घंटे को भी दबादें क्यूंकि हम लाते रहते हैं नए-ने बिजनिस आइडिया और नहीं जैनकारी के वाल आपके लिए नमस्का फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए एक ऐसा बिजनिस आइडिया लेके आई हूं जो कि आपका पूरे बारा महीने चलता रहेगा और वो भी बहुत अच्छे से चलेगा और सबसे इंपोर्टन चीज यह कभी बन नहीं होगा और मार्जिन इंक्रीज होता रहेगा तो फ तो दोस्तो सबसे पहले बात करते हैं कि क्या करना होता है इस बिजनिस में दोस्तो इस बिजनिस में आपको सबसे पहले एक जगेह का परबन करना होता है जहां से आप इस काम को शुरू कर सकते हैं इसके बाद आपको नोटबुक बनाने के लिए मशीन खरीदनी होती है और मुनाफ़ा कमाते हो. अब आपको बताते हैं कि इस काम में आपको कैसी और कितनी जगे होगी? दोस्तों आपको इस काम के लिए कम से कम 40 गस्ट जगे की दूरत होगी जहां से आप माल को त्यार कर तकते हो और जगे किसी भी इस्तान पर हो सकती है इस कामने अच्छी लोकेशन की आपको दुरत नहीं होगी क्योंकि आप माल सिर्फ तियार कर रहे हो उसे आपको बेचना नहीं है उरिस्तान से तो इस्तान कोई भी हो सकता है अब आपको बताते हैं कि मशीन कितनी लगेंगी और मशीन कितनी रुपय में आपको मिल जाएंगी जाएंगी झाल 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 यहों मशीन के बारे में तो भी आप यहां पर ले सकते हैं जिससे आप अपने नाम की नोड़ बुक मार्किट में सेल कर सकते हैं इससे आगे चल कर आपका अपना नोड़ बुक ब्रांड भी बन सकता है छोटो यह कचछे माल आपको किसी बेड़े शेहर की होलसेल मार्किट में मिल जाएगा और दोडोटो यह कचछे माल पच्चा माल पच्चास रुपे से ले कर70 किलो तक आपको मिल जाएगा जागे मशीन और शेयम jedes के इसके आप आपको मैं पावर चाहिए होगी उसके लिए दो कारीगार रख सकते हैं माल तयार करने के लिए दोस्तो अब बात करते हैं प्रॉफिट की इस काम में 100 पेज की एक नोड़ बुक तयार करने में आपका जो खर्च आएगा वो 9 रुपय से 10 रुपय होगा और आप इसको अगर होल सेल मार्केट में बेचेंगे तो आपको ए अच्छा है एक बार आप अगर इस काम को शुरू कर लेते हैं तो आपको बस होल सेल और रिटेल मार्केट में अपने सम्मंद अच्छे करने होंगे जिससे आप जादा से जादा माल बेच सकें इतना ही था आज की वीडियो में इन वीडियो को लाइक करें शेर करें और हमा सबी वीडियो की जानकारी मिलती रहें बाई दोस्तों अगली वीडियो में मिलते हैं